हिमाचल परदेश के उध्योग मंत्री विक्रम ठाकुर्व भासपक के कांग्रास संस्तियक शेत्र के पालक ने प्रेस वार्था को सम्भोधित करते हुए कहा कि कोविट के द्रिस्टिकत MSME उध्मी प्रभावित हुए हैं उनको आतम निर्पर भारत योसना के अंतिकत राहत देने के लिए कोलेटर मुफ्त आटोमेटिक रिन परदान करने के लिए अब तक का सबसे बड़ा तीन लाख क्रोड रुपे का वीतिय पैकेस घोशित किया गया है ताकि बाजार में तरलता बढ़ सके इस आर्थिक पैकेस का मुख्य उदेशय यदी उद्योगिक द्रिस्टि से बात करें तो कोवीट के कारण उद्योगिक सेंटर को जो एक ठक्का लगा है उससे इस खेतर को बाहर निकाला जा सकता है अब तक हिमाजिल प्रदेश के कारण बैंकों के द्वारा MSME उद्मियों को लगफग 1250 क्रोड रुपे जीरो का रिन इस आर्थिक पैकेस के अंतिगत वित्रित किया जा चुका है उद्योग विवाग के अधिकारी जब से यह पैकेस घोशित किया गया है बैंकों के साथ मिलकर उद्मियों को लाव देने के लिए प्रेरित कर रहे हैं हिंदुस्तान के अंदर आदनिये शीर नेदर मोदी जी के नेतरतब में जो सरकार चल रही है जिस परकार का समय पूरे विश्व के अंदर चल रहा है जिस महामारी से हम सब लोग गरस्त हैं और पूरा पूरे का पूरा देश इन सारी चीजों को देख रहा है कि इस परकार के बातावर्ण के अंदर भी एक देश का जिसस्वी प्रधान मंतरी उन सारी चीज़ों को किस प्रकार से उन सारी चीज़ों के बारे में सोचते हैं उन्होंने इस एड़वर्स सरक्मस्टांसिस के अंदर भी उन्होंने इन विश्यों को इस तरीके से लिया है कि हम जो अगर को अगर कोई जो देश के अंदर इस प्रकार का इस प्रकार का वातावरन बना है तो उन्होंने इस वातावरन को अफसर के रूप में बदलने के लिए यह जो एक आप जिसकी आप बात कर रहे हैं आतम निर्वर भारत की बात कर रहे हैं आतम निर्वर भारत के म अधर भी जो मेरी सरकार जो आप लोगों के साथ खड़ी है उसल हिमाजिल के लिए शिमला से वीरो रिपोर्ट